आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। EOW करेगा खराब चावल की आपूर्ति की जांच, मंडला और बालाघाट के संबंधित अधिकारियों को हटाया। प्रदेश में अब तक इक्यावन हजार से ज्यादा लोगों ने दी कोरोना को मात। खंडवा में जैविक खाद बनाकर महिलाएं बन रही हैं आत्मनिर्भर। और एक बार फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, प्रदेश के छह जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि उपभोक्ताओं को खराब चावल प्रदाय करने का मामला गंभीर है, इसकी EOW से जांच करवाई जाएगी। मुख्यमंत्री ने आज इस संबंध में उच्च स्तरीय बैठक में स्पष्ट निर्देश दिए हैं। गौरतलब है कि प्रदेश के बालाघाट और मंडला जिलों में चावल की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए जिम्मेदार गुणवत्ता नियंत्रकों की सेवाओं को समाप्त कर दिया गया है, जबकि बालाघाट के जिला प्रबंधक को निलंबित कर दिया गया है। संबंधित मिल संचालक के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। प्रदेश में कोरोना के सक्रिय रोगियों की संख्या अब चौदह हजार तीन सौ सत्तावन हो गई है। अच्छी बात यह है कि ग्यारह सौ से ज्यादा मरीजों के स्वस्थ होने से कोरोना को मात देकर स्वस्थ हुए मरीजों की संख्या अब इक्यावन हजार से ज्यादा हो गई है। भोपाल में आज दो सौ तिरपन और ग्वालियर में दो सौ अड़तालीस नए मरीज मिले हैं, जो जिले में अब तक का सबसे ज्यादा आंकड़ा है। इंदौर में दो सौ उनसठ नए मरीज मिलने से कोरोना संक्रमितों की संख्या तेरह हजार सात सौ बावन तक पहुंच गई है। नीमच से अच्छी खबर है कि यहां पंद्रह मरीज स्वस्थ हो गए हैं। अब तक यहां एक हजार से अधिक मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। यहां अब केवल एक सौ अट्ठानवे एक्टिव केस है। वहीं देवास में भी दस मरीज डिस्चार्ज हुए हैं। उधर अशोकनगर में ग्यारह नए मरीज मिले हैं। इस बीच एक कोरोना संक्रमित की मौत हो गई है। उमरिया में पंद्रह लोगों ने कोरोना के खिलाफ जंग जीती है। खंडवा में आज सात नए मरीज मिले हैं। उधर जबलपुर में एक दृष्टिबाधित दिव्यांग ने कोरोना के खिलाफ जंग जीतकर आज घर वापसी की।
मेडिकल हॉस्पिटल में 18 अगस्त को मेरे भर्ती हुआ था तो 18 अगस्त से 2 सितंबर तक 16 दिन हमारा इलाज उपचार चला। डॉक्टर साहब ने और मेडिकल की सभी टीम ने हमारा बहुत अच्छा इलाज उपचार किया। सब नर्स ने, वहां के कर्मचारियों ने हमारा बहुत अच्छा सहयोग किया।
प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज अमेरिका भारत सामरिक साझेदारी फोरम के तीसरे शिखर सम्मेलन को संबोधित करेंगे। विदेश मंत्री एस जयशंकर और वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल भी इसी सप्ताह इस सम्मेलन को संबोधित कर चुके हैं। इस संबोधन का आज रात नौ बजे आकाशवाणी से सीधा प्रसारण किया जाएगा। सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे लद्दाख के दो दिन के दौरे पर हैं। पूर्वी लद्दाख के पेंगोंग झील के दक्षिण किनारे पर चीन की सेना के साथ भारतीय सेना की ताजा झड़प के बाद सेना प्रमुख वहां गए हैं। उनतीस और तीस अगस्त की रात को भारतीय सेना ने चीन की सेना की घुसपैठ की कोशिश को विफल कर दिया था। इस घटना के बाद दोनों देशों के बीच चुशुल सीमा पर इकतीस अगस्त से तीन दिन तक ब्रिगेडियर स्तर की बातचीत हुई। इस मुद्दे का समाधान कर पूर्वी लद्दाख क्षेत्र में शांति बहाल करने के प्रयास जारी है।
पंद्रहवें वित्त आयोग की आर्थिक परामर्श परिषद की एक बैठक कल होगी। इसकी अध्यक्षता आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह करेंगे। बैठक में सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की वृद्धि दर, केंद्र और राज्यों के कर स्वरूप, वस्तु और सेवा कर, क्षतिपूर्ति के भुगतान, राजस्व घाटा अनुदान और वित्तीय सुदृढ़ता के मुद्दे पर विचार विमर्श किया जाएगा। साइबर विशेषज्ञ पवन दुग्गल ने कहा है कि चीन के ऐप पर प्रतिबंध लगाने से चीन की अर्थव्यवस्था पर चोट पड़ेगी। आकाशवाणी से बात करते हुए श्री दुग्गल ने कहा कि इन एप्लीकेशंस का वैश्विक मूल्य पचास से साठ प्रतिशत तक गिर गया है। उन्होंने कहा कि इन ऐप से हजारों करोड़ रुपए कमाए जाते थे। उन्होंने कहा कि ब्लॉक किए गए ऐप के माध्यम से बड़ी मात्रा में डेटा भारत से बाहर जाता था। सरकार ने कल से पबजी सहित एक सौ अट्ठारह मोबाइल एप्लीकेशंस पर रोक लगाया है। इससे पहले जून में भी केंद्र सरकार ने टिक टॉक सहित उनसठ मोबाइल ऐप पर प्रतिबंध लगाया था। ट्विटर प्रबंधन ने आज कहा है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के व्यक्तिगत वेबसाइट से जुड़ा और हैक किया गया अकाउंट अब बहाल कर लिया गया है। ट्विटर के एक प्रवक्ता ने कहा है कि वे इस स्थिति की गहन जांच कर रहे हैं। संबंधित अकाउंट के करीब 25 लाख फॉलोअर्स थे। पंद्रह जुलाई को Elon Musk, Bill Gates, Barack Obama, Jeff Bezos जैसे दिग्गज लोगों के अकाउंट हैक कर लिए गए थे।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot com पर या AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। खंडवा में ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत स्व सहायता समूह की महिलाएं जैविक खाद और कीटनाशक तैयार कर आत्मनिर्भर हो रही हैं। इसके अलावा ये महिलाएं बर्मी कंपोस्ट भी तैयार कर रही हैं। सीईओ रोशन कुमार ने आकाशवाणी से कहा है कि महिलाएं आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बन रही हैं।
यहाँ पे जो हमारे स्व सहायता समूह की दीदियाँ हैं उन्होंने बहुत ही अभिनव प्रयास करके जैविक कीटनाशक और जैविक खाद बनाए हैं और उनको नाम दिया है नीमास्त्र, ब्रह्मास्त्र इस तरीके से। और इसको बेच के वहाँ पे ये लोग अपनी आय बढ़ा रहे हैं और जो गाँव में जैविक खेती है उसको भी बढ़ावा दे रहे हैं। तो इसमें हमारे वहाँ पे पलकना गाँव में तीन समूह हैं जिसमें करीब पैंतीस चालीस महिलाएँ लाभान्वित हो रही हैं। और उससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि वहाँ पे जो है जैविक खेती करके सब्जियाँ एंड जो पौधे होते हैं उनको उत्पादन करने की प्रथा एक विकसित हो रही है। अनुसरण में फिर वहाँ की जो आसपास की पंचायतें हैं जावर वगैरह वहाँ पे भी कार्य शुरू हो गया है और धीरे धीरे इसको हम लोग पूरे जिले में प्रयास करके अच्छे से फैलाने का प्रयास कर रहे हैं।
लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री अंदल सिंह कंसाना ने विभागीय अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि प्रदेश के ग्रामीण अंचलों में वर्षाकाल में पेयजल की सुचारू व्यवस्था का विशेष ध्यान रखा जाए। ग्रामीणों को शुद्ध और पर्याप्त पेयजल की आपूर्ति भी सुनिश्चित की जाए। निवाड़ी जिले के उबोरा गाँव के एक छात्र और उसके दोस्तों की रिसर्च को International Journal of Engineering and Technology में पब्लिश किया गया है। जवाहर नवोदय विद्यालय कुंडेश्वर के छात्र अजय देव परमार की इस रिपोर्ट में उन्होंने रोबोटिक्स के क्षेत्र में ऑटोमेटिक क्लीनिंग रोबोट की रिसर्च की। इस रिसर्च में भारत के अलग अलग राज्यों के साथ लोग भी शामिल थे। अजय ने बताया कि उन्होंने पूरी रिसर्च डिजिटल प्लेटफॉर्म के तहत घर से ही की।
इस रिसर्च में मैंने और मेरे साथियों ने एक स्मार्ट रोबोट बनाया था जिसमें कि हम लोग अपने देश के लिए अपने प्रति योगदान कर सकें। ग्यारहवीं कक्षा का छात्र और हमारे सभी छात्र बीटेक डिग्री के थे और सभी छात्रों को Hunar Pro Skill Limited Maharashtra company में एक इंटर्नशिप ऑफर मिला था। उसके बाद हम लोगों का रिसर्च प्रोग्राम चला, जिसके बाद हमने एक टीम के रूप में एक पूरा काम किया है और एक स्वदेशी ऐप तथा पूरा हमारा प्रोजेक्ट डिजिटल प्लेटफॉर्म पे किया है। इसके बाद हम ये कंपनी को देखेंगे, हमारा कंपनी हमारा नामकरण करेगी ऐप का।
सहकारिता एवं लोक सेवा प्रबंधन मंत्री डॉ अरविंद सिंह भदौरिया ने कहा है कि कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में सहकारिता आंदोलन की प्रमुख भूमिका है। उन्होंने निर्देश दिए हैं कि सहकारिता से संबंधित शासन की योजनाओं को पारदर्शिता के साथ प्रभावी रूप से मैदानी स्तर पर क्रियान्वयन सुनिश्चित कराया जाए ताकि हितग्राहियों को शासन की योजनाओं का लाभ मिल सके। डॉ भदौरिया ने यह भी कहा कि वे पांच सितंबर को विस्तार से इसकी समीक्षा करेंगे। अब बात मौसम की। एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदलने वाला है। अगले दो दिनों में पूर्वी और पश्चिमी मध्यप्रदेश के कई जिलों में हल्की से मध्यम वर्षा होने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है और मानसून की अक्षीय रेखा इस सर्कुलेशन के आसपास है, जिसके चलते राज्य के विभिन्न भागों पर फिर से मानसून सक्रिय हो रहा है। इस दौरान भोपाल, रायसेन, होशंगाबाद और आसपास के अन्य जिलों में भी बारिश हो सकती है। छह से आठ सितंबर के बीच बारिश का एक नया दौर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने छह जिलों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। रीवा, सतना, सीधी, शहडोल, उमरिया, पन्ना जिलों में भारी से अति भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कल रायसेन तहसील के बाढ़ प्रभावित ग्रामों का दौरा करेंगे। श्री चौहान ग्राम पघनेश्वर में किसानों से संवाद भी करेंगे। शहडोल के पंडित शंभूनाथ शुक्ल विश्वविद्यालय की स्नातक अंतिम वर्ष और स्नातकोत्तर चतुर्थ सेमेस्टर की ओपन बुक सिस्टम परीक्षा आठ सितंबर से शुरू हो रही है। परीक्षा को लेकर सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। Sagarbina road railway gate number ग्यारह पर एक ट्रक अनियंत्रित होकर बंद फाटक को तोड़ता हुआ वहाँ खड़े अन्य वाहनों और राहगीरों से टकरा गया, जिससे एक महिला की मौके पर ही मौत हो गई। और मंडी एक्ट के विरोध में होशंगाबाद जिले में तीन दिन मंडियाँ बंद रहेंगी।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। EOW करेगा खराब चावल की आपूर्ति की जांच, मंडला और बालाघाट के संबंधित अधिकारियों को हटाया। प्रदेश में अब तक इक्यावन हजार से ज्यादा लोगों ने दी कोरोना को मात। खंडवा में जैविक खाद बनाकर महिलाएं बन रही हैं आत्मनिर्भर। और एक बार फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, प्रदेश के छह जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।